पहलवा लोग कहा कि अहिर के बुद्धि 12 बजे खुलल भाई। <laughs> जाने।
दोस्तों अभी कल ही की तो बात थी जब ओम प्रकाश राजभर यादवों की बुद्धि का मजाक उड़ा रहा था। जरा नियति का खेल तो देखिए, कल ये आदमी यादवों की बुद्धि का मजाक उड़ा रहा था और आज पूरी दुनिया के अंदर यादवों की बुद्धि का डंका बज रहा है। यादव वैज्ञानिकों ने अपनी बुद्धि का डंका सिर्फ पृथ्वी पर ही नहीं बल्कि चांद पर भी बजा दिया है और वहीं पर राजभर की बुद्धि का पूरे देश के अंदर मजाक उड़ाया जा रहा है। राजभर जाति के लोगों ने तो अपना सर पकड़ लिया है, सोच रहे हैं कि किस मनहूस घड़ी में हमने इस आदमी को अपने जाति का नेता चुन लिया था। लोग इससे 10वीं और 8वीं की मार्कशीट मान रहे हैं और मालूम चला है कि ये 10वीं फेल नेता है। जो 10वीं फेल नेता है उसकी बुद्धि किस तरह की हो सकती है यह आप सभी लोग अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। पूरा माजरा क्या है विस्तार से मैं आप लोगों को बताता हूं। यह बात तो आप सभी लोगों को अच्छी तरह से मालूम है कि भारत दुनिया में पहला ऐसा देश बन चुका है जो चंद्रयान के ऊपर साउथ पोल पर सफलतापूर्वक सॉफ्ट लैंडिंग कराने में कामयाबी हासिल कर चुका है। वहीं पर दुनिया का चौथा ऐसा देश बन चुका है जो चंद्रमा के ऊपर सॉफ्ट लैंडिंग कराने में सफल हुआ है। इससे पहले यह कारनामा अमेरिका, चीन और रशिया ने करके दिखाया था और चौथे नंबर पे भारत ने कारनामा करके दिखा दिया है। सबसे बड़ी बात यह कि भारत के वैज्ञानिकों ने भारत का नाम दुनिया के अंदर रोशन करने का काम किया है और यादव समाज के लिए और भी ज्यादा गौरवान्वित करने की बात यह है कि इस वैज्ञानिकों की टीम में यादव समाज के दो वैज्ञानिकों ने अपना महत्वपूर्ण रोल निभाने का काम किया है। एक है उत्तर प्रदेश में फिरोजाबाद के टिकरी नाम के गांव के रहने वाले धर्मेंद्र सिंह यादव, जो इसरो में एक वरिष्ठ वैज्ञानिक हैं। इनके पिता किसानी का काम करते हैं और अपनी मेहनत, बुद्धि और लगन से इन्होंने इसरो जैसे प्रमुख संस्थान में जगह बनाने में कामयाबी हासिल की। उससे बड़ी बात यह है कि भारत के अति महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट Chandrayaan 3 में इन्होंने अपनी जगह बनाई और बहुत ही महत्वपूर्ण रोल अदा करने का काम किया। धर्मेंद्र सिंह यादव का काम Chandrayaan 3 से सिंगल प्राप्त करने का है। वहीं दूसरे हैं संतोष यादव, जो झारखंड के खूंटी नाम की जगह के रहने वाले हैं। ये तो एक बेहद ही गरीब परिवार से आते हैं। इनके पिताजी एक मामूली ट्रक ड्राइवर थे, लेकिन संतोष यादव ने अपनी मेहनत, अपनी लगन से इसरो जैसे एक बड़े प्रख्यात इंस्टीट्यूट में अपनी जगह बनाई और संतोष यादव भी भारत के अति महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट Chandrayaan 3 में एक महत्वपूर्ण रोल अदा करते हैं। इन्होंने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल Chandrayaan 3 में अदा करने का काम किया है। तो भारत के इन यादव वैज्ञानिकों की बुद्धि का डंका तो पूरे दुनिया में बज रहा है, वहीं राजभर की बुद्धि का पूरे भारत के अंदर मजाक उड़ाया जा रहा है। राजभर से एक रिपोर्टर ने Chandrayaan 3 को लेकर सवाल पूछा। सवाल पूछा गया कि Chandrayaan 3 चंद्रमा के ऊपर सॉफ्ट लैंडिंग कर चुका है, इसके बारे में आपका क्या कहना है? ओम प्रकाश राजभर ने जो बयान दिया उसके बाद से पूरे देश के अंदर इसकी थूथू हो रही है, इसकी बुद्धि का लोग मजाक उड़ा रहे हैं। राजभर कहता है कि मैं भारत के उन वैज्ञानिकों को धन्यवाद देता हूं जो दिन प्रतिदिन रिसर्च करके नई खोज कर रहे हैं। Chandrayaan 3 के लिए हम उनको बधाई देते हैं। Chandrayaan 3 के सकुशल धरती पर आने का जो समय है, धरती पर आने के बाद उनका स्वागत पूरे देश में होना चाहिए। यह बयान ओम प्रकाश राजभर ने Chandrayaan 3 के संदर्भ में दिया। इस गधे को यही नहीं पता है कि Chandrayaan 3 इसका पिताजी नहीं है जो इसकी माँ के गांव गया, जो वहां से लौट कर आएगा तो उसका स्वागत किया जाएगा। इस जैसा कोई गंजेड़ी नशेड़ी नेता नहीं है Chandrayaan 3 जो विदेश में गया है और भारत आएगा तो उसका स्वागत किया जाएगा। इसको यही नहीं पता है कि Chandrayaan 3 आखिर है क्या और Chandrayaan 3 ने आखिर लैंडिंग कहां पर की है। इसकी जानकारी के लिए बताना चाहता हूं कि राजभर Chandrayaan 3 कोई आदमी नहीं है, बल्कि Chandrayaan 3 एक सैटेलाइट है जो चंद्रमा की सतह पर लैंड हुआ है। वो वहीं पर 15 दिनों तक रहेगा और भारत को जानकारी वहां से भेजने का काम करेगा। दोस्तों, इस बयान के बाद आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इसकी बुद्धि कितनी है। इसके जाति के लोग भी शर्मिंदा हैं कि हमने किस प्रकार का नेता अपनी जाति का चुना हुआ है। यह बात कर रहा था यादवों की बुद्धि का। आज यादव समाज के लोग सेना से लेकर अंतरिक्ष, अंतरिक्ष से लेकर कश्मीर, कन्याकुमारी, हर जगह यादव समाज के लोगों का डंका बज रहा है। चाहे वो राजनीति हो, चाहे खेल हो, चाहे वैज्ञानिक हो, हर तरफ यादव समाज के लोग अपनी बुद्धि का प्रदर्शन करने का काम कर रहे हैं और अपनी बुद्धि से पूरे देश को गौरवान्वित महसूस कराने का काम कर रहे हैं। खैर दोस्तों, आप सभी लोगों का क्या कहना है कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके साथ में बगल में बेल आइकन आता है, उसको भी आप प्रेस कर सकते हैं। एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप में से कोई भी व्यक्ति हमारे इस चैनल को ज्वाइन करने में सक्षम है तो आपसे रिक्वेस्ट होगी कि सब्सक्राइब के बगल में एक ज्वाइन का बटन है, आप वहां पर जाकर भी हमारे पेड मेंबरशिप ले सकते हैं। बाकी फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, यहां पर मेरी आईडी आप सभी लोग को मिल जाएगी। मैं चाहता हूं कि वहां पर भी जाकर आप सभी लोग फॉलो कर लीजिए। बाकी धन्यवाद, जय हिंद।